अगर खूब सारी एनरजी के साथ mental focus और antioxidants टादे हैं तो यर्बा माते आपके लिए है यर्बा माते पर आप में से कई लोगों ने कई बार वीडियो बनाने की request की तो ये आपके लिए है चलिए इससे जाने और इससे फाइदा लें यर्बा माते एक traditional South American beverage है जो बनता है Ilex Paraguorances नाम के plant के सूखे पत्तों से हैं इसे माते भी कहते हैं और ये चाई और कौफी के जितना ही popular है काफी common है Argentina, Paraguay, Uruguay और Brazil में हिंदुस्तान और पाकिसान में जैसे हम चाई पीते हैं वैसे ही इन जगों के लोग यर्बा माते पीते हैं यर्बा माते से मिलता है काफी सारा caffeine और nutrients जिससे आप energized और focused रहेंगे वैसे इसका टेस्ट कुछ-कुछ green tea और green coffee का mix लगता है मुझे इसको पीने से आपको मिलेंगे काफी सारे chemical compounds, carbohydrates, protein और fat यर्बा माते के पत्तों में पाया जाता है chlorogenic acid और यह acid जाना जाता है metabolism बढ़ाने, weight कम करने और blood sugar कंट्रोल करने के लिए 1500 ml यर्बा माते tea से आपको लगभग 80 mg caffeine मिलता है चितना 2500 ml coffee में है अब जानते हैं यर्बा माते tea बनाते कैसे हैं Traditionally यर्बा माते बनाया जाता है एक cup और bombia यूज़ कर Bombia metal straw है filter के साथ लेकिन यह सब के पास नहीं होता इसलिए easy तरीका यूज़ करते हैं मेरे पास एक cup है infuser और lid वाला एक से दो टी स्पून यर्बा माते को infuser के अंदर डाले और गरम पानी उपर से डाले पानी का temperature 150 से 160 degree Fahrenheit या 65 to 70 degree Celsius होना है उबलता पानी डालेंगे तो drink कड़वा बनेगा अब लिट लगाएं और 5 मिनिट स्टीप होने दें बाद में infuser हटाएं और enjoy करें यर्बा माते चाहें कम quantity से शुरू करें और देखें body कैसे react कर रही है इन पत्तों को आप कम से कम 3 बार और reuse कर सकते हैं दूसरे तरीके यर्बा माते बनाने के हैं tea bags use करना या फिर french press method tea bags का flavor और potency कम होती है क्योंकि इन में powdered leaves और stems हो सकते हैं अगर आपको यर्बा माते बनाने के बाद flavor strong लगे तो थोड़ा पानी और add कर लें इन जनरल आप थोड़ी सी honey या दूद डाल सकते हैं तेस्ट बढ़ाने के लिए पर weight loss के हिसाब से मैं दूद डालना recommend नहीं करती गर्मियों में बरफ पुदीना जैसे herbs और citrus juice भी डाल सकते हैं यर्बा माते tea से मिलते हैं बहुत सारे antioxidants, vitamins और minerals जैसे vitamins A, C, E, B complex, calcium, manganese और zinc इसमें water soluble caffeine है इसलिए ये चाय पीते ही आपकी energy, mental focus, memory, concentration और physical performance बढ़ जाता है infection से बचेंगे, weight और pate कम होगा blood sugar levels control में रहेंगे आपका reaction time और alertness बढ़ेगा और stress के negative effects कम होगे यर्बा माते tea हलका diuretic है आपका colon healthy रहेगा stools soft होगे और body detox होगे अब share कर रही हूँ कुछ potential health risk और side effects यर्बा माते के जो caffeine sensitive हैं उन्हें insomnia, nervousness, increased heart rate और headache हो सकता है कुछ cases में stomach upset या acid reflux हो सकता है यर्बा माते interact कर सकता है कुछ medications के साथ जैसे stimulants, blood pressure drugs और anti-depressants काफी जादा पिएंगे तो कुछ minerals जैसे calcium आपकी body में ठीक से absorb नहीं होगे pregnant women यर्बा माते कम ही पिएं caffeine content और potential contaminants की वज़े से breast feeding mothers इस drink को avoid करें यर्बा माते safe हैं PCOS, PCOD, thyroid और diabetes के लिए typically 1-3 cups per day safe dosage है इसे आप 3 महिने continuous पी सकते हैं फिर 1-2 हफ़तों का break दे और restart कर लें high quality, sustainably sourced यर्बा माते अच्छे ब्रांड्स कलें क्योंकि यह ensure करते हैं पत्तों को सुखाने के safe तरीके यूज किये हैं और harmful compounds जैसे polycyclic aromatic hydrocarbon से contamination नहीं हुआ है buying links आपको description box में मिल जाएंगे आशा है ये वीडियो आपको पसंद आया हो subscribe करें इस तरह की और वीडियोज देखने के लिए और मैं जल्दी मिलूँगी आपसे एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए enjoy यर्बा माते responsibly and energize naturally बबाई बबाई